हेलो सिविल इंजीनियर्स, मैं राहुल कोहली आपका स्वागत करता हूँ REINFORCE के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो Tunnel Boring Machine के ऊपर होने जा रहा है। जैसे कि आप लोगों ने देखा ही होगा कि जितनी भी अंडरग्राउंड मेट्रोज चलती हैं तो इनमें कौन सी मशीन का यूज़ किया जाता है, इसमें Tunnel Boring Machine का यूज़ किया जाता है। आज पूरा सेशन इसके बारे में होने जा रहा है। दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा कि Tunnel Boring Machine क्या होती है और इसका क्या यूज़ होता है। सो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि जितनी भी मेट्रोज बन रही हैं आज के टाइम पे, जितनी भी tunnels बन रही है, वो पहले के मुकाबले अब ज़्यादा बनने लगी है, क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजी की कोई कमी नहीं है। जैसे कि आप लोगों ने देखा ही होगा, जितनी भी मेट्रो सिटीज़ में अंडरग्राउंड टनल का काम किया जाता है वो TBM मशीन के थ्रू ही किया जाता है। तो दोस्तों, पहले जो हमें टेक्निक यूज़ करते थे वो हमारा या तो ड्रिलिंग के थ्रू किया जाता था या फिर हम ब्लास्टिंग टेक्निक से इस चीज़ को करते थे। अगर हम इसी टेक्निक को आज के टाइम पर यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस है। अगर हम जैसे कि अगर किसी शहर में आपको टनल लगानी है तो वहाँ पर ब्लास्टिंग का यूज़ नहीं कर सकते, पूरा शहर उड़ जाएगा। इसी वजह से हम TBM का यूज़ करते हैं, मतलब कि Tunnel Boring Machine का यूज़ करते हैं। अगर हम कहीं पर भी सुरंग बनाना चाहते हैं, चाहे वो अंडर वाटर बनानी हो या फिर कहीं आपका अंडरग्राउंड बनानी हो या फिर कहीं पर चट-, पहाड़ों में बनानी हो, तो हम TBM मशीन का यूज़ करते हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि TBM मशीन होती किस तरीके से और किस तरीके से इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों, जो Tunnel Boring Machine होती है वो बहुत ही ज़्यादा लंबी होती है, जिस जैसे कि आप लोग वीडियोज़ में और फोटोज़ में देख पा रहे होंगे। ये कम से कम आपका 50 मीटर से लेके 100 मीटर तक की रेंज में हो सकती है। अब आता है दोस्तों, इसको इंस्टॉल कैसे किया जाता है और इसको किस तरीके से काम में लिया जाता है। दोस्तों, एक जगह डिसाइड फिक्स होगी, वहां से आपको TBM इंस्टॉल करना है। जैसे कि अंडरग्राउंड आपको स्टेशन बनाना है तो वहां पर हम क्या करते हैं, चारों तरफ से बाउंड्री करते हैं और दो जगह हम TBM को इंस्टॉल करते हैं, एक आने के लिए और एक जाने के लिए। तो पहले हम सपोज करते हैं कि एक TBM को हम वहाँ पर इंस्टॉल करते हैं, तो हम क्या करते हैं, ये ऐसे नहीं है कि ये बहुत लंबी एक Tunnel Boring Machine है, इसको पार्ट वाइज इसको लाया जाता है और इसको इंस्टॉल किया जाता है। ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये इसका एक कटर है, जैसे आप राउंड शेप में देख रहे होंगे। तो ये दोस्तों इसका क्या काम होता है, सबसे मेन काम इसी का होता है, इसको हम कटर बोलते हैं, इसको हेड कटर भी बोला जाता है कहीं पर। तो इसका क्या काम होता है, हाइड्रोलिक प्रेशर से इसको दबाव दिया जा, दिया जाता है और इसको सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए ये नीचे जितना भी सतह होगी, आपकी चट्टान होगा, स्टोन्स होगा, उसको तोड़कर ये सीधा-सीधा आगे निकलती रहेगी, मतलब कि टनल बनाती रहेगी। अब दोस्तों आता है इसका सेकंड स्टेप। अब जो इसके बीच में आप लोग देख रहे होंगे, अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये इतनी सारी मिट्टी काटता है तो इसकी जितनी मिट्टी होती है वो कहाँ पर जाती है। सो दोस्तों, जैसे जैसे इसका कटर घूमता जाता है और मिट्टी इसकी निकलती रहती है, तो एक इसके जस्ट मिडिल में ही एक कन्वेयर बेल्ट होती है। इसी में दोस्तों जितना भी इसका स्टोन होता है, मड होता है, आपका सॉइल होता है, वो सारा कन्वेयर के थ्रू एक ट्रॉली में जाता रहता है। जितना भी वेस्ट होता है वो अलग से वहां पर जाता रहता है। अब बात करते हैं दोस्तों, ये सिर्फ ड्रिलिंग ही करता है या फिर टनल भी बना देता है। दोस्तों जैसे कि आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे, ये Tunnel Boring Machine है। तो इसमें क्या होता है, जैसे ही ड्रिल होता जाता है और टनल भी अपने आप ही लगती जाती है। आप सामने वीडियोस में भी देख पा रहे होंगे, जो इसका एक हेड होता है जो वैक्यूम के थ्रू चलता है, ये क्या होता है, जैसे जैसे सतह खाली होती जाती है, सतह खाली होती जाती है, उसमें ये सीधा सीधा जितने भी इसके पैनल होते हैं आरसीसी के, उनको फिक्स करता जाता है। और ये जो आरसीसी के पैनल होते हैं ये सारे प्रीकास्टेड होते हैं और ये बहुत ही अच्छी तरीके से इन सारी चीज़ों को इंस्टॉल करते हुए चलता रहता है। जिन टनल को बनाने में दोस्तों आपका सालों साल लग जाते थे, ये टनल क्या करती है कि कम से कम एक हफ्ते में से एक हफ्ते से दो हफ्ते में बहुत लंबी लंबी सुरंग ये एस्केवेट कर सकती है। इसका एडवांटेज ये है कि इससे कोई, इसमें कोई भी क्लाइमेट का कोई भी दिक्कत नहीं आती है। अगर आप एलिवेटेड कुछ भी काम करते हैं तो जैसे कि बारिश आ जाती है, ज़्यादा धूप होती है, तो वहाँ पर क्या है थोड़ा सा काम करना मुश्किल हो जाता है। बट यहाँ पर क्या है क्लाइमेट का कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं आता है। ये सीधा TBM, TBM आपका चलता जाता है और जितना भी इसका वेस्ट है वो निकलता जाता है और साइड साइड से इसके पैनल फिक्स होते जाते हैं। दोस्तों इसका एक डिसएडवांटेज भी है, ये जो आपका TBM है ये सिर्फ आपका स्ट्रेट ही जा सकता है, इसमें कोई भी बैक गियर नहीं है। ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा टर्न हुआ तो हम पीछे ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर एक बार सीधा स्टार्ट हुआ तो वो सीधा सीधा ही निकलेगा, थोड़ा बहुत टर्न इधर उधर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा इधर को एस्केवेट किया और पीछे को हमने दोबारा से बैक गियर लगा के इसको पीछे खींच लिया, ऐसा कुछ नहीं है। और दोस्तों इस TBM मशीन को चलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट इंजीनियर्स का यहाँ पर मेन रोल रहता है। जो इसके अंदर इंजीनियर बैठा होता है, इसके हाथ में सारी कमांड होती है। जैसे कि जो इसका हेड कटर होता है वो घूमता जाता है और इनके पास ऐसी बहुत सी टेक्निक्स होती हैं, स्कैनर्स होते हैं, जिससे कि इनको पता चलता रहता है कि आगे और क्या-क्या चीज़ें आने वाली है। जैसे कि अगर मड आने वाला है तो उसके लिए ये प्रिपेयर रहेंगे, अगर कोई स्टोन आने वाला है तो ये उसके लिए पहले से प्रिपेयर रहेंगे, कोई भी ऐसी चीज़ आने वाली है जिससे कि TBM रुक सकती है तो इस चीज़ का वो बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगर दोस्तों मैं इस TBM की शुरुआत की बात करूं तो ये सबसे पहले चाइना में आई थी। चाइना ने एक अंडरग्राउंड टनल बनाई थी, तो उसके बाद से ही इस TBM का निर्माण हुआ था। जब दोस्तों इंडिया में अंडरग्राउंड मेट्रो का एक प्रस्ताव लाया गया तो सबसे पहले जापान से ही कॉन्टैक्ट किया गया था कि जापान से ही TBM मशीन को लाया जाए, अपने सिटी में इससे काम करवाया जाए। तो उस टाइम पे क्या होता था दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा महंगी आती थी और इसके साथ ही इसके इंजीनियर्स भी आते थे। मतलब कि TBM की जितनी भी TBM की जो मशीनरीज थी, इसके इंजीनियर्स भी इसी के साथ में आते थे। पर दोस्तों आज के दौर में ऐसा कुछ नहीं है। अब इंडिया में भी TBM बनने लगी है और जितना भी टनलिंग का काम होता है वो आपका 20 से 30% ये इंडिया की मशीनों से ही होने लगा है। सो आई होप दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि TBM क्या होता है, ये किस तरीके से यूज होती है और इससे क्या-क्या बेनिफिट होते हैं। सो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, हमारे REINFORCE के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you so much.